देखिए, मेरे हाथ में ये एक डायरी है और मैं इसे ऐसे पकड़ पकड़ के रखा हूँ। अब आप बताएँगे कि मैं इसे छोड़ दूँगा तो क्या होगा। अब कहेंगे कि कर दी ना गुरुजी बच्चों वाली बात, गिर जाएगा नीचे। अरे रुकिए भाई ज़रा एक मिनट, गिर तो जाएगा नीचे, लेकिन जैसा कि हम लोग फिजिक्स पढ़ रहे हैं, फिजिक्स को जानने की कोशिश कर रहे हैं, तो क्यों गिर जाएगा नीचे, थोड़ा फिजिक्स की तरह सोचते हैं। देखिए, लॉ ऑफ मोशन आपने पढ़ा होगा। लॉ ऑफ मोशन क्या कहता है कि कोई भी पार्टिकल, कोई भी बॉडी इस यूनिवर्स में अपने स्टेट को मेंटेन रखती है, आइदर रेस्ट और मोशन। अगर चल रही है तो चलती रहेगी और रुकी हुई है तो रुकी रहेगी, till the external force is applied in sufficient amount. जब तक उसमें हम एक सफिशिएंट अमाउंट में एक्सटर्नल force को अप्लाई ना कर दें, ठीक ना। तो हमने अगर इसको यहाँ से छोड़ा तो हमने तो इस पर कोई force लगाया नहीं, बल्कि उल्टा हो रहा है, इसको उठाने के लिए हम force लगा रहे हैं। अब जैसे ही छोड़े हमारा force का काम ख़त्म। अब छोड़े तो क्या होगा, ओ, तेरी, तो गिर गया। क्यों गिर गया नीचे? इसे यहीं पे रुकना चाहिए था, ठीक ना, लेकिन क्यों नहीं रुका? क्योंकि इस पे एक एक्सटर्नल force काम कर रहा है और उस एक्सटर्नल force का नाम है gravitational force. ठीक है बच्चों, तो आज हम लोग gravitational force के बारे में <clears throat> और उसके नियम को पढ़ेंगे, Newton's लॉ ऑफ gravitation. ठीक, Newton's लॉ ऑफ gravitation क्या है? Newton's लॉ ऑफ gravitation, बिना टाइम बर्बाद किए हम लोग इसको जानते हैं। देखिए, <clears throat> इस यूनिवर्स में, इस यूनिवर्स में, पूरे ब्रह्मांड में कोई भी वस्तु दूसरे वस्तु को अपने ओर अट्रैक्ट करती है, ठीक। एक force लगता है उनके बीच जिसे हम gravitational force कहते हैं, और यह force हमेशा अट्रैक्शन नेचर का होता है, यानी दोनों के बीच हमेशा क्या होगा, force ऑफ अट्रैक्शन वर्क करेगी, जिससे दोनों एक दूसरे को क्या करेंगे, खींचेंगे अपने तरफ, ठीक ना। <clears throat> अब जब दोनों एक दूसरे को अपने तरफ खींचेंगे जब डायरी या कोई भी चीज़, बॉल हमने ऊपर की ओर फेंका और फिर नीचे गया, ठीक ना, तो कौन सी वस्तु उसको खींच रही है? अर्थ। तो बॉल भी उस अर्थ को अपने ओर खींच रहा है, दोनों के बीच क्या है? एक अट्रैक्शन है, एक force of attraction है। तो इसी के बारे में न्यूटन ने बताया लॉ ऑफ Gravitation में। और लॉ ऑफ Gravitation क्या कहता है, किसके बारे में बताता है? तो दोनों वस्तुओं के बीच लगने वाले force के अमाउंट के बारे में, दोनों वस्तुओं के मास के बारे में, मास मतलब दोनों का क्या द्रव्यमान है इसके बारे में, और दोनों के बीच दूरी होगी इसका क्या प्रभाव पड़ेगा इसके बारे में। तो सबसे पहले हम स्टेटमेंट जानते हैं कि स्टेटमेंट क्या कहता है। तो force of attraction, force of या gravitational force लिखते हैं हम लोग, gravitational force between two bodies is directly proportional to product of their masses, their masses and inversely proportional to square of distance, square of distance between bodies। ठीक, ये हो गया Newton's law of gravitation का स्टेटमेंट। ठीक है, आइए अब इसको समझते हैं, मैथमेटिकली इसको इंटरप्रेट करते हैं कि क्या होता है। तो सबसे पहले मान लीजिए कि यह एक बॉडी है और यह एक दूसरी फिजिकल बॉडी है। तो न्यूटन के अकॉर्डिंग या Gravitation क्या होगा, एक force होगा जो जिस force से दोनों एक दूसरे को क्या करेंगे, अट्रैक्ट करेंगे अपने ओर, ठीक ना। तो क्या कहता है, gravitational force between two body is directly proportional to product of their masses. अब देखो कोई वस्तु होगा तो उसकी मास होगी, तो मान के चलो कि इसकी मास एम वन है और इसकी मास क्या है, एम टू है। इनके बीच की दूरी यहाँ से लेकर यहाँ तक, इनके बीच की ये जो distance है यह मान के चलो कि आर है। तो इस स्टेटमेंट के जो हैं दो पार्ट हैं। पहला पार्ट क्या कहता है कि directly proportional to product of their masses. अब मान के चलो कि एम वन एम टू एक दूसरे को एक force एफ से अपन क्या कर रहे हैं, अट्रैक्ट कर रहे हैं। तो इस रूल के अकॉर्डिंग, इस नियम के अनुसार F is proportional to product of their masses. सब बताओ इसमें कितना मास है, एम, और इस एम वन, इसमें एम टू, तो product of masses M one into M two, ठीक। अब दूसरी बात कि this force is inversely proportional to square of distance. Distance कितना है, आर, तो आर का square one upon R square, ठीक। तो ये वन हो गया और ये टू हो गया, मान लेते हैं। अब जानते हैं कि क्या होता है, अगर हम वन और टू को एक साथ इंटरप्रेट करें तो क्या हो जाएगा, F proportional to M one M two by R square, ठीक। अब अगर इस प्रोपोर्शनल का साइन हमको यहाँ से हटाना है तो क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे हम ले लेंगे इक्वल और यहाँ पे आ जाएगा एक कांस्टेंट जिसे जी हम लोग कहते हैं, G M one M two by R square, right, where G is a constant, G is a constant called universal gravitational, universal gravitation constant, universal gravitation constant, universal, ध्यान दो यहाँ पे यूनिवर्सल, पूरे यूनिवर्स में जी का वैल्यू नहीं बदलता है, ठीक, पूरे यूनिवर्स में जी का वैल्यू सेम रहता है। तो जी क्या है, एक कांस्टेंट है, M one M two by R square, M one body one की वेट और एम टू बॉडी टू की वेट। देखो सीधा सा कहने का मतलब है कि दो बॉडी जब होंगी और एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे तो एम वन में जितना मास है और एम टू में जितना मास है दोनों को मल्टीप्लाई कर दोगे, ठीक ना, दोनों को मल्टीप्लाई कर दोगे तो उस पर डिपेंड करेगा force of attraction. कहने का मतलब है कि एम वन या एम टू में किसी एक का वैल्यू अगर बढ़ाओगे तो force क्या होगा, बढ़ जाएगी, ठीक ना, और वैल्यू घटा देंगे तो force घट जाएगी, ठीक। तो force का मान किस पे डिपेंड करेगा, मास पे। और जो आर है, यहाँ पे छूट गया स्क्वायर, जो आर है यह distance है, तो अगर दो bodies के बीच का distance कम रहेगा, देखो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है यानी उल्टा, तो distance को घटाओगे force बढ़ेगा, ठीक ना, distance को बढ़-, बढ़ाएंगे तो force क्या होगा, घटेगा। तो ये है हमारा न्यूटन लॉ ऑफ gravitation. अब जी के बारे में हम लोग जानेंगे, लेकिन एक बात और बता दें कि ये जो हमारा second part of this law यानी F inversely proportional to one upon R square है, इसको हम लोग कहते हैं inverse, inverse square law, inverse square law. तो कभी-कभी आपके एग्जाम में पूछ दिया जाता है कि इनवर्स स्क्वायर लॉ क्या होता है, तो आप इसे बताएंगे, ठीक। अब हम लोग थोड़ा सा जी के बारे में जानते हैं, जो कि एक कांस्टेंट है। किस तरह का कांस्टेंट है, एक <clears throat> universal constant है, जिसे हम कांस्टेंट ऑफ gravitation कहते हैं या ग्रेविटेशनल कांस्टेंट कहते हैं। तो यहाँ से देखिए जी का वैल्यू कैसे निकालेंगे, इसको मान लो इक्वेशन थ्री, ठीक, इसको मान लो इक्वेशन थ्री। तो थ्री से फ्रॉम इक्वेशन थ्री जी का वैल्यू कैसे निकालेंगे, G is equal to R X, F multiplied by R square, F R square upon M one M two, upon M one M two. अच्छा, अब एक बात बताइए कि ये जो एम वन वेट है वह वन यूनिट है या वन के जी है, एम टू वेट है वह भी वन यूनिट यानी वन के जी है, और इनके बीच की distance वन मीटर है, ठीक ना। तो वन के जी और वन मीटर ये हम लोग वैल्यू लेते हैं, यूनिट वैल्यू ले लेते हैं, तो क्या हो जाएगा, by taking unit value of M one, M two and R square we get G is equal to F. How? R square, देखो यहाँ से आर स्क्वायर मीन्स वन का स्क्वायर क्या आ जाएगा वन, और M one M two one into one, तो ये वन ये भी वन, तो यहाँ क्या बचेगा एफ। तो इसलिए G is equal to F when, when M one M two and R have unit value, have unit value. इससे आप क्या डि-, अ, <coughs> निष्कर्ष निकालते हैं तो जी क्या है, एक ऐसा कांस्टेंट है, force, force के बराबर है। force के बराबर कब है, जब unit value of mass and unit value of distance है। कहने का मतलब है कि दो यूनिट वैल्यू यूनिट मास के bodies एक यूनिट distance पे अगर रखी जाएं तो उनके बीच लगने वाला जो gravitational force होगा ना, उसी को हम जी कहते हैं। ठीक, उसी को हम क्या कहते हैं, जी या gravitational force. अब जी का जो <clears throat> SI value, SI unit होगा वह क्या होगा, एफ का unit multiplied by R square, यानी आर के यूनिट का square upon M one into M two. तो एम वन का यूनिट इंटू एम टू का के यूनिट। तो ऐसा यूनिट हम लोग निकालते हैं, इसको मिटा देता हूँ। चलो, एसआई यूनिट ऑफ जी क्या होगा, SI unit of G, SI unit of G, G क्या है, दो ऐसे bodies जिनका मास यूनिट हो, यानी एक एक केजी हो। अगर देखो सिंपल भाषा में समझो, एक एक केजी के दो बॉडी को एक मीटर के दूरी पे रखने से उनके बीच जो force of attraction होगा, ठीक ना, जो gravitational force लगेगा, उसी को हम लोग जी या gravitational कांस्टेंट कहते हैं। बस। तो ऐसा यूनिट ऑफ जी क्या हो जाएगा, एफ इंटू आर स्क्वायर, ठीक ना, F into R square. F का यूनिट क्या होता है, newton. F into R square, R, R क्या है, distance, तो distance का यूनिट मीटर, तो newton into metre square by K G किसका, एम वन का, अगेन के जी किसका, एम वन का। तो यह क्या हो जाएगा, न्यूटन मीटर स्क्वायर, इसको हम लोग क्या कहते हैं, newton metre square पर के जी स्क्वायर, ठीक, के जी इंटू के जी के जी। तो SI unit of G is newton metre square पर के जी।